नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.R.S.Verma और आप सभी लोग का हमारे आयुष होम्योपैथी क्लिनिक गोंडा के इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज एक बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में हम बताने जा रहे हैं। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और बहुत ज़्यादा कॉमन लोगों में अक्सर देखने को मिलता है ये परेशानी, जिसके बारे में आज हम बताने जा रहे हैं। दोस्तों मतलब ये कि पेशाब की समस्या को लेकर के जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, विभिन्न प्रकार की समस्याएँ होती हैं, जैसे जलन बना रहता है, uti का इन्फेक्शन होता है, सिस्टाइटिस होता है, पस चलाती रहती है, विभिन्न प्रकार की समस्याएं जो लोगों में रहती है, उसके लिए बहुत अच्छा होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में हम लोग अभी बात करेंगे। तो आइए देखते हैं जो NL-9 है, इसमें हमें सबसे पहले पढ़ना क्या है, तो इसके बारे में सबसे पहले हम जानकारी लेते हैं। तो मेडिसिन का नाम सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद में हम कंपोजिशन पढ़ेंगे। कंपोजिशन में हम लोग ये पढ़ते हैं कि कौन-कौन सी मेडिसिन मिला करके इस मेडिसिन को तैयार किया गया है। इंडिकेशन में हम लोग पढ़ेंगे कि ये मेडिसिन कहाँ-कहाँ पे एक्शन लेती है, किस किस बीमारी को ये मेडिसिन सही कर सकती है। और फिर यूजेस में हम लोग पढ़ते हैं कि इस मेडिसिन को कितना हमें यूज़ करना है, कितना पीना है। और उसके बाद में कंपनी का नाम हम बताएंगे और उसके बाद में आप लोगों को कुछ करना है। अगर कोई समस्या रहती, किसी प्रकार की समस्या रह जाती है, आप कुछ समझ नहीं पाते हैं या आपको कोई जानकारी अधूरी सी लगती है, तो नीचे कमेंट बॉक्स दिया जाता है, कमेंट बॉक्स में जा करके हमें कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और सबसे लास्ट में अगर आपको लगता है कि हेल्पफुल है आपके लिए वीडियो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट जरूर कीजिएगा। इधर रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन मिलेगा आपको, उस पर जा करके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में बेल आइकॉन है, ऑल वाले पोर्शन पे सिलेक्ट करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों मेडिसिन को स्टार्ट करते हैं और इस मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले हम मेडिसिन का नाम पढ़ने जा रहे हैं। तो urine drops के नाम से NL-9 के नाम से मार्केट में आपको मिलेगा। ये मेडिसिन होम्योपैथिक मेडिसिन है और होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे या आपके आसपास में होम्योपैथिक क्लिनिक है तो वहाँ पे ये दवा आराम से आपको मिल जाती है। अब आइए हम देखते हैं कंपोजिशन। कंपोजिशन में दोस्तों इस मेडिसिन में बहुत सारी दवाइयाँ मिलाई गई है, जैसे ये हम आपको दिखा देते हैं। अभी इसका मैं पिक्चर भी बगल में लगा दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। कंपोजिशन में ये मेडिसिन बर्बेरिस बल्गेरिस मिलाया गया है, चिमाफिला मिलाया गया है, कैंथेरिस मिलाया गया है, विभिन्न प्रकार की कम से कम 10-12 दवाइयाँ मिला करके दोस्तों इस मेडिसिन को तैयार किया गया है। NL-9 के नाम से आपको मार्केट में मिलेगा। तो विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ इसमें मिलाई गई है और इस यूरिन ड्रॉप को तैयार किया गया है। आइए अगला हम देख लेते हैं कि इंडिकेशन, सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर यहाँ पे है इंडिकेशन। इस मेडिसिन को हम लोग कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं, आइए सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि इसमें जो पहला फैक्टर है दोस्तों, urinary tract infection. Urinary tract infection, अगर आपके यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन है दोस्तों तो वहाँ पे ये मेडिसिन बहुत तेज़ काम करती है। सिस्टाइटिस की समस्या, अगर आपके लोअर यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन है और वहाँ पे प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे जब लोअर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्ट होता है आपका, तो वहाँ पे होता है ब्लैडर। ब्लैडर के इन्फेक्शन को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं, सिस्टाइटिस कहते हैं। सिस्टाइटिस में क्या होता है, या तो यूरिनरी ब्लैडर की दीवारें फूल जाती हैं या उसके बगल में कहीं छोटा-मोटा सिस्ट बनने लगता है, तो वहाँ पे ये सिस्टाइटिस की समस्या आ जाती है। और दोस्तों पाइलोनेफ्राइटिस क्या होता है, आपके अपर यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाता है। जैसे कि किडनी में अगर आपको इन्फेक्शन हो गया तो उसे दोस्तों क्या कहते हैं, पाइलोनेफ्राइटिस। ऐसे कंडीशन में किडनी आपकी बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट हो जाती है। दोस्तों आपको पेन बहुत ज़्यादा होता है और जब आप पास करते हैं यूरिन तो urine contain heavy deposition of mucus, mucus भी आने लगता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा किसी विभिन्न प्रकार के म्यूकस आता है। हम देखते हैं कि लोग आते हैं क्लिनिक पे और बताते हैं, तो वहाँ पे म्यूकस जब बहुत ज़्यादा आने लगता है दोस्तों, तो यहाँ पे भी ये मेडिसिन बहुत तेज़ काम करती है। पस सेल भी आने लगता है दोस्तों पेशाब के साथ में, वहाँ भी मेडिसिन बहुत तेज़ काम करती है। तो मेनली हम पाँच सात आपको बता दिए हैं, बाकी और बहुत विभिन्न प्रकार की समस्याओं में दोस्तों ये मेडिसिन बहुत तेज़ काम करता है। तो पाँच सात बता दिए हैं और विभिन्न प्रकार की समस्याएं भी इसमें पाई जाती हैं। पस सेल भी अगर पाई जाती है तो वहाँ पे मेडिसिन बहुत अच्छे से काम करता है। आइए अब हम यूजेस के बारे में पढ़ लेते हैं, इस मेडिसिन का उपयोग कितना करना है, कैसे करना है। तो दोस्तों इस मेडिसिन को थर्टी ड्रॉप, थर्टी ड्रॉप आपको सुबह आधे कप ल्यूक वार्म वाटर में डाल लीजिए, गुनगुना पानी अगर हल्का सा है तो बहुत अच्छी बात है। तो आपको क्या करना है, आधा कप गुनगुना पानी ले लीजिए, उसमें तीस बूंद आपको मेडिसिन को गिरा लेना है। उस मेडिसिन को आपको क्या करना है, दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम। अब लोग पूछते हैं कि खाना खाने से पहले मेडिसिन को लेना है कि बाद में लेना है। आप किसी भी टाइम इस मेडिसिन को ले सकते हैं। अगर आप खाली पेट दवा लेते हैं या खाना से पहले लेते हैं, मेडिसिन और अच्छे से काम करती है। ठीक है, तो अब इतनी जानकारी आपको लगभग मिल चुका है। आइए अब हम देख लेते हैं कि कंपनी कौन सी है ये। तो न्यू लाइफ कंपनी दोस्तों इसको बनाती है। न्यू लाइफ कंपनी का ये मेडिसिन है। आपको विभिन्न प्रकार के मेडिकल स्टोर और, अ, होम्योपैथिक क्लिनिक पे भी ये दवा आपको उपलब्ध मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आइए हम ये देख लेते हैं कि आपको जो चीज़ समझ में नहीं आया है उसके लिए आपको क्या करना है। नीचे कमेंट बॉक्स दिया गया है, कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट्स तुरंत कर दीजिए। दोस्तों बहुत से लोग हैं इस तरह की समस्या से लेकर के लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, इधर उधर की दवा खाते रहते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, NL-9 को ले आना है। यूरिन के विभिन्न प्रकार की समस्या, अगर आपको यूरिन पास करते समय, पेशाब करते समय विभिन्न प्रकार की समस्या बनी रहती है, NL-9 आपको ले आना है, बताए गए डोज के अनुसार यूज़ करना है। विभिन्न प्रकार की समस्याएं आपकी सही हो जाती हैं, जैसे कि हमने कुछ कॉमन चीज़ें आपको बता दिया है।
अब आपको क्या करना है, अगर इस तरह की समस्या से कोई बहुत ज़्यादा परेशान है तो आप उन तक ये मेरा वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मैं वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो मैं एक बार आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं एक बात आप लोगों से और कहना चाहूँगा कि इस वीडियो पे बस केवल ज़्यादा नहीं 50 सब्सक्राइबर आप लोग जल्दी से पूरा कर दीजिए। पहला नीड हमारा यही है कि जल्दी से 50 सब्सक्राइबर आप आ जाइए, तुरंत चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग भी मोटिवेट होते रहें, मनोबल बढ़ता रहे और हम जल्दी जल्दी अच्छे अच्छे वीडियोज़ लाते रहें। तो आप लोगों को क्या करना है, 50 सब्सक्राइबर जल्दी से पूरा कर देना है। आइए दोस्तों, अब हम आप लोगों को कुछ चीज़ें और बता देते हैं। इन मेडिसिन को बताए गए डोज के अनुसार यूज़ कीजिएगा। बहुत जल्द, मुश्किल से 5 दिन आप दवा खाओगे और तुरंत आराम मिलना चालू हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों ये मेडिसिन बहुत अच्छे से काम करती है। और दोस्तों मैं कुछ लोगों के लिए और एक बात बता देना चाहता हूँ कि कुछ लोग वीडियोस को पूरा नहीं देखते हैं, स्किप कर करके वीडियो देखेंगे और फिर बाद में पूछेंगे कि मेडिसिन का नाम बता दीजिए, मेडिसिन को कैसे पीना है इसके बारे में बता दीजिए। कमेंट में भी ऐसे मैसेज करते रहते हैं। तो आप लोग 2 4 5 मिनट का वीडियो होता है, 7 मिनट का, आप देख लीजिए, उसके बाद में आप एकदम से पूरी जानकारी इसमें आपको मिल जाएगी, कुछ पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों इस मेडिसिन को यूज़ ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में अगले मेडिसिन के साथ दोस्तों। जब तक के लिए मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, आप अपने आसपास साफ सफाई रखिए, कचरा ना फैलाइए, पॉलीथीन का उपयोग ना कीजिए, वातावरण को स्वच्छ बनाए रखिए, खुद भी स्वस्थ रहिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।